पांस दिन की ब्रेक के बाद दोस्तों आज की इस वीडियो के नहीं बात करने वाले हैं आप पाउड डिरेक्टर के इंदर वीडियो इफेक्ट्स को कैसे यूज कर सकते हो कौन कौन से ओप्षिन्स यहाँ पे आपको इफेक्ट्स के इंदर देखने को मिलती है और यहां पर कहां पर आपको power director की option देखने को मिलती है क्योंकि power director ने अपने पूरी theme को change कर दिया है और अब effect की option आपको open नहीं मिलती है आपको कहीं और option मिलती है effect की तो काफी सारे लोगों की inquiries आ रही थी इससे related तो आपके लिए यह video बन रहा है वीडियो को आप पूरा जरूर दिखिए यहां पर complete आपको बताने वाला हूँ power director के इंदर effects को कैसे use करोगी तो दोस्तों यहां पर मैं आज कहा हूँ power director की android application के अंदर और यहां पर मैं आपको complete बताने वाला हूँ आप अपने channel के ऊपर effects को कैसे use कर सकते हैं पॉर्ण कॉर्ण सी option यहां पर मिलती है और सबसे important जिस effect की option यहां पर आपको काम मिलती है जो पुराने वाला version था power director का उसके अंदर आपको left side के अंदर effect की option देखने को मिलती थी लेकिन अब यहां पर आपको effect की option देखने के लिए किसी भी clip के ओपर आपको click करना पड़ेगा उसके बाद effect के option यहां पर आपको मिल जाती है यह के ऊपर click करोगे तो बहुत सारी options यहां पर आपको मिलती है बहुत सारे effect यहां पर आपको देखने को मिलते हैं जिनको आप अपने video के अंदर use करोगी सबसे important चीज़ यह है कि अगर आप किसी भी effect को use करते हो वो आपकी पूरी clip के ओपर use होगा मतलब अगर आपकी clip एक second की है तो effect एक second तक रहेगा अगर आपकी clip एक minute की है तो एक minute तक उसका effect चलेगा तो यहां पर बहुत सारे effects हैं जिनको आप use कर सकते हो अपनी बहुत बड़ी वीडियो clip के ओपर भी और कुछ ऐसे effect हैं जो कि आपको एक second दो second की clip के ओपर ही use करने चाहिए तभी जादा अच्छे लगते हैं वो यहां पर आप decide कर सकते हो effects को देखके कौन से effect आपको कहां पर use करने चाहिए यहां पर effects के अंदर आपको बहुत सारी option देखिन को मिलती है जिनको आप use कर सकते हो यहां पर कुछ effects ऐसे हैं जिनके अंदर आपको effects की और option देखिन को मिलती है जैसे कि सबसे पहले यह glitch वाली option है जिस गेंदर आपको 4-5 और effect यहाँ पे आपको देखिने को मिलते हैं अगर आप इनको use करना चाहो तो use कर सकते हो ऐसी और भी बहुत सारे effects हैं जिनकी अंदर आपको अलग-लग option देखिने को मिलती है तो यहाँ पे अगर आप किसी effect को use करना चाहते हो simply आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद जो है वो effect आपकी वीडियो के उपर add होने लग जाएगा अब यहाँ पर जिस भी effect को आपने use किया यहाँ पर तो आपको option मिलती है 3 dot की इसके उपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको और option देखने को मिलती है जैसे कि कई बार यहाँ पर आपको डिगरी की option देखने को मिल रहे हैं तो यहाँ पर इस x-ray वाले effect के उपर आपको डिगरी की option मिल रहे हैं तो यहाँ पर यह अभी लगवख full के उपर है आप इसको कम कर सकते हो कितना आप कम करना चाहते हो उसके बाद यहाँपे आपको कुछ हो एक ऐसे effect भी देखने को मिलेंगे जिनके अंदर आपको कुछ और effect देखने को मिलेगा कुछ और option देखने को मिलेगी जैसे कि frequency, strength इनके ओपर क्लिक करोगे तो इनको भी आप इस त्रीके से कम जादा कर सकते हैं जहां पर लगता है कि आपकी वीडियो के लिए अच्छा है वहां पर आप इनको रख सकते हो अब यहां पर तुम मैंने आपको बता दिया कैसे यूज करोगे अब कहां पर जोए कौन सा इफेक्ट आपको यूज करना है यह आपको खुद सा इफेक्ट यूज करना है तो यहां पर आपको क्लिप के ओपर क्लिक कर लेना है जिस भी बड़ी क्लिप के अंदर आप इफेक्ट को यूज करना चाहते हो उसके बाद यहां पर आपको स्प्लिट कर लेना है जहां से जो आपको इफेक्ट स्टार्ट करना है वहां पर सब आप कोई भी effect यूज़ कर सकते हो आप यहां पर glitch वाला effect यूज़ कर सकते हो यहां पर आपको zoom in, zoom out और भी बहुत सारी effect देखने को मिलते हैं यह TV wall वाला effect यहां पर आपको देखने को मिलते हैं इसको भी आप यूज़ कर सकते हो तो यहां पर hot gentle number है, vertical number है तो यह सारी option यहां पर आपको मिलती है अलगलग effect के अंदर अलगलग option आपको देखिन को मिल सकती है तो यहां पर जो है मैं इसको play करके आपको दिखाता हूँ कैसा यह जो है दिख रहा है तो इस तरीके से आप अपने वीडियो के अंदर effects को use कर सकते हो अगर आप किसी बड़ी clip के ऊपर यूज करना चाहते हो तो वह भी मैंने आपको complete बता दिया अगर आप किसी बड़ी clip के ऊपर चोटे से part के अंदर effect को use करना चाहते हो तो उसके लिए यहां पर आपको simply split कर ले बातम होगा वहां पे split करके जो आपकी दूसरी clip बनेगी उसके उपर आपको click करने के बाद यहां पे आप effect को use कर सकते हो यहां पे आपको बहुत सारे effect मिलते हैं आपको blur के भी effect देखने को मिलते हैं जिनको आप use कर सकते हो आपको एक एक करके सारे effect देखने पड़ेंगे यह किस तरीके से यहां पर काम करते हैं तो किस तरीके से आप effects को use कर सकते हो और यहां पर transitions के लिए भी आप Acts को îlma कर सकते हो तो दूस्त diagnostic पूर्स्वाइटी का अब आपको अच्छे समझ आ independence है किस तरीके से पाव ट्रेक्टर के अंदर विडियो effects को use कर सकते हो तो कहां पर आपको option मिलती है, effects की, effects के अंदर आपको कौन-कौन सी option देखने को मिलती है, अगर आपका इससे लिए कोई और स्वाल है, नीचे comment box के दरा मुझे जुरूर से बताईए, power director के ऐसी किसी और option के बारे में आप complete information चाहते हो, तो भी नीचे comment box के दरा मुझे बताईए, आज की इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, लाइक कर देजिए इस वीडियो को और अपने दोस्तों इस वीडियो को शेर कर देजिए, और ऐसे interesting वीडियो देखने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर देजिए, और साथ में bell icon को प्रेस कर देजिए, इससे जो आपको मेरी सबी annual वीडियो की regular notification मिलती रहेगी, परसनलिया मेरे से कुछ कोशन प्यूशन प्यूशन चाहते हो, Instagram और Twitter के प्राम मुझे follow कर सकते हो, लिंक दीचे description के अंदर दिया गया है,